हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? होप कर रहा हूँ आप सब अच्छे होंगे और आपकी प्रैक्टिस काफ़ी अच्छी चल रही होगी। आज की वीडियो में हम लोग OwnerShip और Borrowing के कॉन्सेप्ट को समझने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए OwnerShip और Borrowing का कॉन्सेप्ट क्या है, थोड़ा सा रिलेटेबल है, थोड़ा थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लगता है बच्चों को, ठीक है, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट आपका रोल प्ले करेगा अगर आपको रस्ट को सीखना है तो, क्योंकि वहाँ पर हर एक चीज़ OwnerShip और Borrowing में आकर अटक जाएगी, ठीक है। क्योंकि जब भी आप कोड लिख रहे हैं तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि इसकी OwnerShip क्या होगी, इसकी Borrowing का कॉन्सेप्ट क्या होगा, ठीक है। इसको हम बोरो करेंगे या इसकी OwnerShip हमें ट्रांसफर करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर देखिए OwnerShip का कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि यहाँ पर रस्ट में क्या होता है, हर एक वैल्यू, ठीक है, उसका एक सिंगल ही ओनर हो सकता है। तो देखिए अगर मैंने वेरिएबल लिया x is equal to five, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, एक मेमोरी होगी जहाँ पर फाइव अलॉट हो जाएगा, ठीक है। मेमोरी है, कोई भी मेमोरी है जिसका एड्रेस है हंड्रेड, तो यहाँ पर फाइव अलॉट हो गया। अब एक्स क्या करेगा, एक्स के पास क्या होगा, ये एड्रेस होगा, मतलब एक्स किसको पॉइंट आउट कर रहा होगा, इस फाइव को पॉइंट आउट कर रहा होगा, ठीक है। अब मान लीजिए ये जो मेमोरी है ये हीप में है। अब मैं हीप में क्यों कह रहा हूँ, हीप में इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर दो कॉन्सेप्ट चलते हैं, एक चलता है आपका कॉपी का, एक चलता है आपका मूव का, ठीक है। अब ये कॉपी मूव कहने का मतलब क्या है कि देखिए जब भी हम अपने डाटा को किसी और को देते हैं तो उसमें दो चीज़ें होती हैं, या तो वो कॉपी होता है या तो वो मूव होता है। अगर मान लीजिए x is equal to five है, जो कि एक इंटीजर वैल्यू है जो कि स्टैक में रहेगी, ठीक है, मैंने आपको स्टैक ऑफ हीप पहले से ही बताया था, ठीक है। स्टैक दो तरह की मेमोरी होती है, एक स्टैक होता है मेमोरी, एक हीप होता है, ठीक है। तो स्टैक में जब भी कोई भी डाटा रहता है, अगर कोई भी डाटा जो स्टैक में रहेगा, स्टैक में प्रेजेंट रहेगा, तो अगर आप उसको किसी को असाइन कर रहे हैं, जैसे एक्स अगर स्टैक में रहता है और मैं ये लिख रहा हूँ y is equal to x, इस तरह से लिख रहा हूँ, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि यहाँ पर एक्स अपनी जो वैल्यू है ये कॉपी करवा रहा है वाई में, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, कॉपी और मूव का कॉन्सेप्ट, ठीक है। लेकिन मूव के कॉन्सेप्ट में क्या होगा, अगर कोई भी वैल्यू जो भी हीप में रहेगी, ठीक है, उसमें जब भी आप असाइन कराएंगे वैल्यू इस तरीके से, जैसे कि मैंने यहाँ पर लिया x is equal to five या फिर x is equal to कोई स्ट्रिंग ले ली, मान लीजिए विजय, जो कि हीप में प्रेजेंट रहेगी, और फिर मैं y is equal to x यहाँ पर लिख रहा हूँ, तो इसका मतलब क्या है कि मैं x को, x जो डाटा ओन करता था, ठीक है, x क्या कर रहा है, विजय को ओन कर रहा है, ये इसने अब अपना जो OwnerShip है वो खो दी, मतलब इसने क्या कर दिया, अपना डाटा मूव करके y को दे दिया। अब x के पास कोई भी डाटा नहीं रहा। आप ये समझ सकते हैं कि x एक समान है, x एक वैल्यू है जिसके पास एक समान है पाँच, अगर वो स्टैक में रहता है तो क्या करेगा, अपने सामान को कॉपी कर देगा, कॉपी करके y को दे देगा, ठीक है। लेकिन अगर x है, ठीक है, उसके पास एक सामान है विजय जो कि हीप में रहता है, ठीक है, तो अगर आप वैल्यू असाइन करवा रहे हैं तो y के पास कभी भी वैल्यू क्या होगी, कॉपी होके नहीं आएगी, मूव होके आएगी, विजय पूरा का पूरा ट्रांसफर हो जाएगा y के पास। तो जब x से वैल्यू निकल के y के पास आ गई तो क्या आप x को दोबारा एक्सेस कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट होता है OwnerShip का, ठीक है। अब अगर यही चीज़ होती है आपकी स्टैक में, जैसे x की वैल्यू फाइव है स्टैक में है, ठीक है, और मैं यहाँ पर y को असाइन करवा रहा हूँ x से, तो यहाँ पर क्या होगा, इसे पाँच कॉपी करके y को दे दिया। अब x के पास भी पाँच है और y के पास भी पाँच है, लेकिन मूव के केस में ऐसा नहीं होता है, ठीक है। OwnerShip में हमेशा आपको यह ध्यान रखना है कि वैल्यू कहाँ एग्जिस्ट कर रही है, अगर स्टैक में कर रही है तो आप ईजिली उसको असाइन करा सकते हैं, तो वो डायरेक्टली क्या हो जाएगी, कॉपी हो जाएगी। लेकिन अगर आपको अगर आपकी वैल्यू हीप में एग्जिस्ट कर रही है तो उस केस में आपको क्या करना पड़ेगा, क्या बोलते हैं यहाँ पर इसको Reference देना पड़ेगा। तो Reference क्या होता है मैं आपको बताता हूँ सिंपल एग्जांपल से। देखिए जैसे मैंने एक्स लिया, एक्स में मैंने यहाँ पर विजय ले लिया वैल्यू, ठीक है, पूरा सिंटैक्स नहीं लिखूंगा रस्ट का, ठीक है, तो सिंपल आपको बता रहा हूँ। एक्स के पास विजय है तो क्या करेगा, हीप में जाके स्टोर होगा, तो विजय ने एक मेमोरी ले ली हीप में, ठीक है, तो एक्स इसको क्या कर रहा है, Reference कर रहा है, मतलब एक्स को पॉइंट आउट कर रहा है। जैसे आप इस तरह से लिखते हैं y is equal to x, तो इसका मतलब क्या है कि आपने क्या कर दिया, अपनी OwnerShip पास कर दी, ये अब डाटा मूव हो गया है। अब वाई क्या करेगा, एक्स को मूव पॉइंट आउट करेगा। अब देखिए रस्ट का पहला रूल क्या कहता है कि हर किसी डाटा का एक ही ओनर होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर जो विजय है इसके दो ओनर है, एक्स और वाई, तो एक्स क्या हो जाएगा इस केस में, रस्ट को डिस्कार्ड कर देगा, एक्स को हटा देगा, मतलब ये जो Reference है ये हट गया यहाँ से, ठीक है। अब आपको ये चाहिए कि आप चाहते हैं कि एक्स के पास जो वैल्यू है वही वैल्यू वाई के पास भी हो, तो आप क्या कर सकते हैं, इसको Reference दे सकते हैं। आपने क्या करा, इसको Reference का Reference दे दिया। तो अब क्या हो रहा है कि यहाँ पर विजय नाम का एक मेमोरी में स्लॉट है जहाँ पर विजय सेव है, एक्स इसको Reference कर रहा है और वाई क्या कर रहा है, वाई एक्स को Reference कर रहा है, ठीक है। जब आप इस तरह से लिखते हैं इसका मतलब क्या है कि एक्स का एड्रेस आप पास कर रहे हैं वाई में, तो वाई के पास जो वैल्यू स्टोर होगी वो एक्स का एड्रेस होगा, एक्स का एड्रेस मतलब हंड्रेड है तो हंड्रेड इसके पास स्टोर होगा। एक्चुअली में वाई क्या कर रहा है, एक्स को पॉइंट आउट कर रहा है और एक्स किसको पॉइंट आउट कर रहा है, विजय को पॉइंट आउट कर रहा है। अगर मुझे वाई की वैल्यू को Reference मतलब देखना होगा कि वाई ने कौन सी वैल्यू होल्ड करके रखी है, तो मैं यहाँ पर क्या लिखूंगा, इसको डी Reference करूंगा, आगे से स्टार लगाऊंगा। तो ये क्या करेगा, स्टार लगाने का मतलब यह है कि वाई में जो एड्रेस है हंड्रेड, उसमें जो वैल्यू है वो उठा के लाओ। वाई का जो एड्रेस है हंड्रेड, उसमें थी वैल्यू एक्स, एक्स किसको पॉइंट आउट कर रहा है, विजय को, तो यहाँ पर विजय की वैल्यू उठा के ले आएगा, ठीक है। ये होता है Reference, ठीक है। और OwnerShip का कौन सा समझ गए कि OwnerShip क्या होगी, सिर्फ एक ही ओनर होगा, और आपको ये ध्यान रखना है कि स्टैक में वैल्यू सेव हो रही है हीप में। अभी हम लोग इसका जो एग्जाम्पल होगा वो हम नेक्स्ट वीडियो में देख लेंगे, तो हम पूरे एग्जाम्पल के साथ सॉल्व कर लेंगे प्रैक्टिस के साथ, तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। Borrowing का कॉन्सेप्ट क्या कहता है, Borrowing का कॉन्सेप्ट यही है जो मैंने Reference पास किया, ये Borrowing का ही कॉन्सेप्ट है कि यहाँ पर क्या कर रहा है, बोरो कर ले रहा है। अब देखिए एक्स के पास भी विजय है, वाई के पास भी विजय है, दोनों के पास ही विजय है, तो इसने क्या कर दिया, कुछ टाइम के लिए बोरो कर दिया। अब जैसे आउट ऑफ स्कोप चले जाएगा वाई, उसके बाद क्या हो जाएगा, ये रिटर्न कर जाएगा एक्स पे, एक्स के पास ही ये चले जाएगा। तो Borrowing का कॉन्सेप्ट कहता है instead of taking ownership of a value you can borrow it, इसको बोरो कर सकते हैं। लेकिन बोरो जब आप बोरो कर रहे हैं, किसी से कोई उधार ले रहे हैं, तो उसका भी कुछ रूल्स होते हैं कि इतने टाइम पे पैसे लौटा देने हैं, ठीक है। उसी तरह से रस्ट में भी होता है कि आपका जो Borrowing आप जब कर रहे हैं तो आपको कुछ चीज़ों का ध्यान देना पड़ता है, ठीक है। तो इसमें हमारे टाइप आ जाते हैं OwnerShip, क्या बोलते हैं Borrowing में। उससे पहले हम OwnerShip के कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं। OwnerShip का जो रूल्स है उनको मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। Each value in Rust has variable that's called its owner, उसका ओनर होगा वो। There can be only be one owner at a time, एक ही ओनर हो सकता है एक टाइम पे। When owner goes out of scope, out of scope चले जाता है तो वैल्यू क्या होती है, ड्रॉप हो जाती है, ठीक है। जैसे मैंने बताया था आपको कि वाई अगर आउट ऑफ स्कोप चले जाएगा तो वैल्यू ड्रॉप हो जाएगी, तो एक्स अगर आउट ऑफ स्कोप चले गया तो एक्स की वैल्यू भी क्या होता है, ड्रॉप हो जाएगी, ठीक है। वो तो रस्ट में होता ही है, अगर आउट ऑफ स्कोप वैल्यू चली गई तो क्या होगा, वो ड्रॉप हो जाएगा। अब देखिए बोरिंग में क्या होता है, borrowing in Rust are the central concept that allow function to use value without taking ownership. OwnerShip लिए बिना हम उस वैल्यू को यूज कर सकते हैं। जैसे मैंने वो वाई वाला केस समझाया था यहाँ पर, ठीक है, कि वाई क्या कर रहा है, उसके पास भी एक डाटा है जिस जो विजय है, ठीक है। अब borrowing help to avoid unnecessary copying of the data, क्योंकि यहाँ पर देखिए कॉपी करना क्यों मुश्किल होता है। देखिए जब भी स्टैक में वैल्यू होती है वो ईजिली कॉपी हो जाती है, ठीक है, ईजिली कॉपी हो जाती है, इसलिए जब हमने y is equal to x लिखा जो कि वैल्यू स्टैक में थी एक्स की, तो वो ईजिली कॉपी हो गई। लेकिन जब हीप में वैल्यू होती है तो कॉपी करने में थोड़ी मुसीबत होती है, तो इसलिए वो क्या करते हैं, उसको मूव करा देते हैं। तो यहाँ पर आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि कहाँ पर आपका कॉपी हो रहा है, कहाँ पर आपका मूव हो रहा है। टाइप ऑफ बोरोइंग इम्यूटेबल और म्यूटेबल होती है। अब देखिए बोरो भी कैसे कर रहे हैं, देखिए बोरो भी करने का तरीका होता है, जैसे कि आपने किसी से कुछ लिया, ठीक है, बोरो किया, तो वो आपको परमिशन देगा कि भाई इसको छूना भी मत, ये जैसा है इसको वैसा का वैसे रिटर्न करना चाहिए मेरे को वापस होके, ठीक है। तो वो क्या कर रहा है, इम्यूटेबल आपको बोरोइंग दे रहा है, मतलब इम्यूटेबल मतलब उसको चेंज नहीं कर सकते। म्यूटेट मतलब होता है चेंज करना, म्यूटेट वर्ड से निकला है म्यूटेबल, तो ठीक है, इम्यूटेट मतलब उसको चेंज नहीं कर सकते। इसलिए आपने मूवी देखी हुई एक्समेन, उसमें क्या होता है, म्यूटेशन, उसे म्यूटेंट रखा जाता है नाम, ठीक है। तो इसी तरह से होता है म्यूटेबल। तो म्यूटेबल मतलब उसको आप चेंज कर सकते हैं, इम्यूटेबल मतलब उसको चेंज नहीं कर सकते, मतलब आपको अलाउ ही नहीं करेगा कि उसको चेंज कर, ठीक है। इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, अपने जो एक चीज मल्टीपल लोगों को बोरो कर, करवा सकते हैं कि भाई तू भी ले ले, तू भी ले ले, तू भी ले ले, तू भी ले ले। तो इसमें क्या होएगा, आपका कोई भी चेंज नहीं करेगा, लेकिन उसको यूज हर कोई कर सकता है, एक्सेस हर कोई कर सकता है, ठीक है। अब ये रूल क्यों रखा है रस्ट ने कि इम्यूटेबल पचासों को दे सकता है, लेकिन आपका जो म्यूटेबल बोरो है वो दे ही नहीं सकता। जैसे यहाँ लिखा है कि म्यूटेबल जो बोरो होंगे allow only one part of the code to modify the data and while preventing any other part of to access it, ठीक है। ये तो म्यूटेबल आपका बता रखा है, लेकिन इसका एक रूल होता है कि आपका जो म्यूटेबल बोरोइंग होगी वो आपकी क्या होती है, मल्टीपल नहीं होनी चाहिए। जैसे यहाँ लिखा है सिंगल म्यूटेबल बोरो, इसके ऊपर आएंगे अभी हम, ठीक है। तो मैंने आपसे क्या कहा, दो तरह के बोरो बोरिंग होती है, इम्यूटेबल और आपकी म्यूटेबल। इम्यूटेबल मतलब वो चेंज नहीं हो सकती, उसको आप चेंज नहीं कर सकते। म्यूटेबल मतलब उसको चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर कोड लिखा हुआ है सिंपल सा, ownership on borrowing. When you create a mutable borrowing you can use the ampersand operator. Ampersand operator लगाते हैं तो पास अ Reference, Reference पास कर रहे हैं to the value without taking the ownership, ठीक है। मैं आपको समझा देता हूँ, ये लिखा हुआ है तो आप खुद ही पढ़ लेंगे। ये देखिए मेन एक फंक्शन है, उसमें मेन है आपका फंक्शन, इसमें एक वेरिएबल लिया है मैंने एस, जो कि क्या है स्ट्रिंग टाइप का है, जो कि यहाँ पर कहाँ पर रहेगा, हीप में रहेगा, ठीक है। तो हीप में रहेगा तो मुझे क्या करना पड़ेगा, Reference पास करना पड़ेगा, इसलिए मैंने Reference पास किया है। उसके बाद मैंने लेंथ लिया है जो कि कैलकुलेट लेंथ कर रहा है, यहाँ पर एक फंक्शन है। फंक्शन में जब हम वैल्यू पास कर रहे हैं वो भी क्या कर रहे हैं, Reference से पास कर रहे हैं, वरना क्या हो जाएगा, एस को हम बाद में एक्सेस नहीं कर पाएंगे। जैसे हम यहाँ पर एक्स को एस को एक्सेस कर रहे हैं ना, वो हम बाद में एक्सेस नहीं कर पाएंगे क्योंकि इसने अपनी OwnerShip दे दी, ठीक है।
प्रिंट कर रहे हैं लेंथ, ठीक है, यहाँ पर से लेंथ कैलकुलेट करके दे रहा है और रिटर्न कर रहा है यू साइज। तो यहाँ पर ये दो वैल्यू रिटर्न करेगा, एक एस और लेंथ, ठीक है। तो देखिए एस यहाँ पर यूज कर रहे हैं हम, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आएगा हेलो और यहाँ पर क्या आ जाएगा, इसकी लेंथ आ जाएगी, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गई कि क्या हो रहा है। अगर मैंने यहाँ पर Reference पास नहीं करता तो क्या हो जाता कि एस जो था जिसके अंदर था हेलो, ठीक है, ठीक है, ये कहाँ पास हो जाता है, ये वाले एस में चले जाता। अगर मैं इसको एस को हटा के वी कर दूं, ठीक है, तो अब क्या हो गया, वी है जिसने इसकी OwnerShip ले ली। अगर मैं यहाँ पर Reference पास नहीं करता तो क्या होता, ये बता रहा हूँ कि एस था उसके बाद था हेलो और वी क्या करता, उसकी आप OwnerShip ले लेता, वी के पास आ जाता। तो जब मैं एस को दोबारा एक्सेस करता, अब एस का लिंक जो है वो हट जाता, क्योंकि OwnerShip तो ओनर तो एक ही हो सकता है। तो यहाँ पर एस मैं यूज़ नहीं कर पाता। अगर मैं कोड में यहाँ पर एस यूज़ नहीं कर रहा हूँ तो मैं यहाँ इसको बिना एम परसेंट साइन के भी भेज सकता हूँ। और एम परसेंट साइन क्यों भेजा है, एम परसेंट साइन इसलिए ही भेजा है मैंने कि, कि यहाँ पर क्या हो, कि यहाँ पर मैं एस को दोबारा से यूज़ कर सकूं, इसलिए ही भेजा, और इसकी OwnerShip जो है वो पास ना हो, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। अब म्यूटेबल Borrowing क्या है, म्यूटेबल Borrowing का मतलब सिंपल सा वही है कि आप इसको क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, म्यूटेट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर हुआ है, ये म्यूटेबल Reference लिया है मैंने, म्यूटेबल Reference नहीं, ये म्यूटेबल आपका वेरिएबल है, ठीक है, जहाँ पर जो कि किस टाइप का स्ट्रिंग टाइप का है, और यहाँ पर मैं चेंज को कॉल करा रहा हूँ जो कि एक म्यूटेबल Reference पास किया है। म्यूटेबल Reference कैसे पास करेंगे, एट द रेट म्यूट लिखेंगे आगे से और एस को पास कर देंगे। जैसे यहाँ पर एम परसेंट एस लिख रहे थे, अब यहाँ पर आपको कुछ नहीं लिखना, बीच में म्यूट लगा देना है, ठीक है। और यहाँ पर म्यूटेबल टाइप के स्ट्रिंग ले रहा है, इसको आप कोई भी नेम दे सकते हैं, जरूरी नहीं ऐसी दिए, वी भी दे सकते हैं, ठीक है। अगर आपको कंफ्यूजन होती है कि ये वाला एस है ये वाला एस, तो यहाँ पर इसको वी भी दे सकते हैं, वी डॉट पुश, यहाँ पर स्ट्रिंग कर दी तो हेलो के अंदर क्या आ जाएगा, वर्ड भी ऐड हो जाएगा। अब इसको आप प्रिंट करवा रहे हैं एस को, ठीक है, ये चीज समझ गए। देखिए रूल्स में जो आपको बताया था Borrowing के भी रूल्स होते हैं कि आप जो बोरो करवा रहे हैं तो कैसे करवा रहे हैं। मल्टीपल इम्यूटेबल बोरो आप करा सकते हैं, जैसे मल्टीपल लोगों को आप दे सकते हैं कि भाई तू ले यूज़ कर ले, लेकिन वो चेंज नहीं कर पाएगा। सिंगल म्यूटेबल बोरो मतलब इसका मतलब क्या होता है कि एक ही जना को आप दे सकते हैं कि भाई ले तो इसको यूज़ कर ले, उसको चेंज भी कर सकता है, लेकिन एक ही जने को आप देंगे ऐसा। अब ऐसा क्यों कर रहे हैं? अब आप बोल सकते हैं कि अब जब एक जना चेंज कर सकता है तो बाकी लोग क्यों नहीं चेंज कर सकते, ठीक है, बा-, बाकी वेरिएबल क्यों नहीं चेंज कर सकते, ऐसा क्यों नहीं करा, ठीक है, उसका भी रीजन मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। फिर क्या लिखा है, no simultaneous mutable and immutable, ये काफी इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपका टॉपिक है, ये आपका पॉइंट है, ठीक है, इसको ध्यान से पढ़िएगा, इसका मैं एग्जांपल भी अभी आपको समझाऊंगा, ठीक है, क्योंकि इसकी वजह से क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा आपको कंफ्यूजन हो जाती है, ठीक है, कि अभी आप कहते हैं कि कहीं भी आप कहते हैं कि सिंगल म्यूटेबल बोरो होना चाहिए, फिर आप मल्टीपल म्यूटेबल बोरो भी यूज़ कर रहे हैं और वो चल भी रहा है कोड, वो बताऊंगा मैं आपको कैसे होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इस कोड को समझ लेते हैं। हमारे पास क्या है, एक वेरिएबल है डाटा नेम से जो कि है म्यूटेबल टाइप का है, ठीक है। यहाँ पर मैंने वेक्टर लिया है, वेक्टर क्या होता है, एरे ही होता है, लेकिन एरे क्या होता है आपका स्टैक में रहता है, ठीक है, उसकी फिक्स्ड एक साइज होती है, लेकिन वेक्टर की कोई फिक्स साइज नहीं होती है और ये हीप में रहता है। हीप में रहने की वजह से इसका जो साइज होता है वो फिक्स नहीं होता, उसमें मल्टीपल वैल्यू ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ, Reference वन लिया, म्यूटेबल Reference लिया मैंने यहाँ पर, और दूसरा म्यूटेबल Reference लिया। अब देखिए क्या होगा कि रेफ वन ठीक है, और यहाँ पर था डाटा, डाटा के पास वैल्यू थी वन टू थ्री, ठीक है, और रेफ वन के पास यहाँ पर था, ये इसको पॉइंट आउट कर रहा है, ठीक है, क्योंकि म्यूटेबल रेफरेंस लिया है तो यहाँ पर इसको पॉइंट आउट कर सकता है, और यहाँ पर रेफ टू इसको भी पॉइंट आउट कर रहा है। अब क्या हुआ, मैंने यहाँ पर चेंज करवा दिया, मान लीजिए चेंज करवा दिया, ठीक है, रेफ वन, वन में ऐड करवा दिया पाँच, तो यहाँ पर क्या करा वन टू थ्री फोर फाइव कर देगा इसको ये। और फिर अब इसके बाद क्या हुआ, मैंने रेफ टू से एक और चेंज करवा दिया, one two three four five six, six इसमें ऐड हो गया। तो देखिए जब रेफ वन ने चेंज किया तो उसने क्या सोचा कि मेरे पास क्या डाटा था, वन टू थ्री और फाइव, ठीक है, ये इसने डाटा चेंज करा और ये इसने डाटा रीड भी किया होगा, रीड करा होगा तभी तो चेंज किया होगा। फिर उसके बाद रेफ टू आया, रेफ टू ने चेंज कर दिया वन टू थ्री सिक्स, ठीक है। और जब ये प्रिंट करेगा, जब ये प्रिंट करेगा, रेफ वन प्रिंट करेगा तो प्रिंट होके क्या आएगा, जो यहाँ पर डाटा होगा। अब डाटा क्या प्रिंट होके आ रहा है, यहाँ पर आएगा वन टू थ्री फाइव और सिक्स, और ये रेफ टू जिसके पास वन टू थ्री सिक्स होना चाहिए था उसके बाद भी one two three five six आ रहा है, मतलब दोनों ही जो डाटा रीड कर रहे हैं वो प्रिंट ही नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ, पढ़ा कुछ और लिखा कुछ और वाला हिसाब हो जाता है। तो इस केस में, इस केस से बचने के लिए क्या बोलते हैं, रस्ट कुछ रूल लेके आता है। रस्ट रूल लेके क्या आता है कि अगर आप दो म्यूटेबल रेफरेंस यूज नहीं कर सकते और यूज कर भी रहे हैं तो उसमें कुछ चीज़ों का आपको ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। इस वजह से हम लोग क्या करते हैं, मल्टीपल म्यूटेबल रेफरेंस यूज नहीं करते। और अगर आपको करना है तो देखिए उसको किस तरह से करेंगे, उसको इस तरीके से आप कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैंने लिया डाटा जिसमें वैक वही है, सेम सेम डाटा है, सेम आपका कोड है, लेकिन हुआ क्या है, Reference वन था, Reference वन ने म्यूटेबल डाटा रीड किया, तो मतलब उसने वन टू थ्री रीड किया होगा। अगर इसने कोई चेंज कर दिया, इसने बाद कोई चेंज कर दिया, मान लीजिए इसने ऐड कर दिया फाइव, तो इसने पाँच इसमें ऐड कर दिया मान लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर Reference वन को इसने यूज कर लिया, मतलब इसने जो वैल्यू रीड करी one two three four five वही उसने प्रिंट भी कर दी, मतलब जो वैल्यू उसने रीड की थी वही प्रिंट की, मतलब जो रीड की वही प्रिंट करे, ठीक है। उसका रेफ टू आया, रेफ टू ने फिर से डाटा का रेफरेंस दिया, मतलब उसका डाटा क्या आएगा one two three four five आएगा, ठीक है। उसने फिर चेंज किया कुछ, उसने सिक्स ऐड कर दिया तो सिक्स ऐड कर दिया। अब इसने जो डाटा रीड किया one two three four five six, ठीक है, चेंज करते समय भी पहले डाटा को रीड करना पड़ेगा, ये चीज ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इसलिए डाटा को रीड करेगा, तो इसके पास डाटा क्या आएगा one two three four five, फिर उसने एक डाटा ऐड किया सिक्स, तो उसका डाटा क्या रह गया one two three four five six. अब उसके बाद जानकारी क्या है, रेफ टू का जानकारी है कि जो डाटा है वो one two three four five six है, और जो उसको प्रिंट करेगा तो क्या होके प्रिंट आएगा one two three four five six ही प्रिंट होके आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो डाटा रीड कर रहा है कोई भी वेरिएबल, उसी डाटा को प्रिंट कर रहा है। तो इस केस में हमने मल्टीपल म्यूटेबल रेफरेंस यूज किए हैं, लेकिन उसकी वजह से एरर नहीं आ रहा। एरर इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि यहाँ पर जो डाटा रीड कर रहा है, Reference वन जो डाटा रीड कर रहा है वही उसी डाटा को वो प्रिंट भी कर रहा है, ठीक है। और उसके चेंज होने से पहले, कोई और उसको चेंज किया उससे पहले वो उसको यूज कर ले रहा है। अगर आप फिर से यहाँ पर एक और कमांड लिखते हैं प्रिंट एल एन, और यहाँ पर Reference वन को प्रिंट करवाते हैं, पूरा सिंटेक्स नहीं लिख रहा हूँ, रेफ वन को प्रिंट करवाते हैं, तो यहाँ पर फिर से एरर आ जाएगा। क्यों? क्योंकि प्रिंट रेफ वन ने पहले यहाँ पर डाटा कुछ और रीड किया था, फिर आपने उसको प्रिंट तो करवा दिया, लेकिन उसके बाद डाटा चेंज हो गया, किसी और ने उसको चेंज कर दिया, तो यहाँ पर जो उसने डाटा रीड किया था वो तो प्रिंट होके नहीं आ रहा, कुछ और ही प्रिंट होके आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो डाटा आप रीड कर रहे हैं उसको कोई और मैन्युपुलेट ना कर दे, उससे पहले आपको यूज कर लेना है, उसके बाद उसको यूज नहीं करना है। देखिए मैं क्या कह रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आप एक बार डाटा को यूज कर ले रहे हैं, रीड कर ले रहे हैं, तो उसको जब तक आप यूज़ नहीं करते, मतलब जब तक उसको प्रिंट नहीं करते या फिर किसी और चीज़ में नहीं यूज़ करते, तब तक कोई और डाटा उसको चेंज ना कर पाए, ठीक है। जैसे यहाँ पर क्या हो रहा है, रेफ वन जब यूज़ हो रहा है, यहाँ पर रेफ वन में यहाँ पर इसकी वैल्यू जब प्रिंट कर रहा हूँ, उससे पहले कोई भी इसको चेंज नहीं कर पा रहा, उसके बाद चेंज कर रहा है। वो कह रहा है बाद में चेंज होने दो, कोई बात नहीं, लेकिन जो मैंने डाटा रीड किया है वही मैं प्रिंट करूंगा। तो ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया, ठीक है। तो ये आपका OwnerShip ऑफ Borrowing का कॉन्सेप्ट था, इसमें आपको Reference का कॉन्सेप्ट भी समझ में आ गया होगा। अब हम क्या करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में इसको इंप्लीमेंट कर लेंगे। जाने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट मैं आपसे करना चाहूँगा, यहाँ पर हमारा एक और चैनल है CS Geeks 2.0, जहाँ पर मैं बीटेक के वो सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ जो किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे वो गेट हो, चाहे वो इसरो हो, चाहे वो आपका पी एस यूज हो। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसकी प्लेलिस्ट को जरूर चेकआउट कीजिए। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you watching, good bye, take care.